नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल, मैं रिसर्च एनालिस्ट हूँ Stockbox टेक्नोलॉजीज़ में और आप सबके लिए लेकर आया हूँ Stockbox का business standard analysis video. Stockbox एक SEBI registered research and analysis firm है। यहाँ पर हम रोज़ डिस्कस करते हैं आपके लिए जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं और उनको एनालाइज भी करते हैं, उनके कॉज को और क्या इफेक्ट है उनका आपकी लाइफ पर। तो यहाँ पे सिर्फ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे एंड हम पॉलिटिकल आर्टिकल्स या फिर कोई कचरा आर्टिकल नहीं चूज़ करेंगे। यहाँ पे हम बिजनेस, इकोनॉमिक्स और इंटरनेशनल आर्टिकल्स चूज़ करेंगे जो ज़्यादा फाइनेंशियल चीज़ों को कवर करें आपकी लाइफ के या फिर आपके जॉब्स को या करियर को। यहाँ पे शुरुआत करूँगा मैं सबसे पहले आर्टिकल से। कल भी मैंने डिस्कस किया था TCS के बारे में, ऑल्दो, uh, कल हमने रिजल्ट्स डिस्कस किए थे कि किस तरीके से रिजल्ट्स TCS के बहुत बढ़िया आए, एच सी एल टेक के रिजल्ट्स आए हैं, दूसरी IT company बहुत ही बढ़िया आए हैं उसके भी। एंड मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ because I am also very happy. Stockbox ने कुछ ही दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने एक ई टी एफ के बारे में बात की थी। ई टी एफ के बारे में हमने रिकमेंडेशन दी थी कि बहुत अच्छा ब्रेकआउट है। I T का ई टी एफ था ये, I T बीज नाम का। तो ये कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है, मैं आपको पहले बता दूं, यहाँ मैं आपको बाय करने को नहीं बोल रहा हूँ, ये ऑलरेडी बहुत ऊपर आ चुका है। बट, uh, uh, काफ़ी हम, uh, पॉजिटिव थे इसको लेकर because we are expecting कि I T के रिजल्ट सब बढ़िया आएंगे एंड I T में यहाँ से रिवर्सल आ सकता है एंड हमें वही देखने को मिला। तो जानते हैं ऐसा क्या हो रहा है I T sector में कि अचानक से I T sector अब ऊपर जा रहा है। तो यहाँ देखिए इंडिया के जो बेंचमार्क इंडिसेस है ना, बेंचमार्क मतलब कौन, निफ्टी, सेंसेक्स, ये दोनों बेंचमार्क इंडिसेस हैं। ये दोनों कभी भी अगर आप देखते हैं, अ, न्यूज़ तो बोला जाता है कि निफ्टी ऊपर, अ, गया आज एक परसेंट या नीचे आया और सेंसेक्स ऊपर गया, तो मतलब भारतीय बाजार का मतलब होता है निफ्टी या सेंसेक्स। ये ब-, निफ्टी और सेंसेक्स दोनों ऊपर गए किसकी वजह से, TCS की वजह से, क्योंकि TCS में काफ़ी पॉजिटिव मूव देखने को मिला। TCS काफ़ी ऊपर था क्योंकि IT की बहुत बढ़िया रिजल्ट्स है। एक बड़े IT company एक इंडिकेटर होता है, TCS एक इंडिकेटर की तरह, अगर इसके रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं we can expect कि बाकी के भी बेटर देन एक्सपेक्टेड परफॉर्मेंस आएंगे। तो फॉरेन इन्वेस्टर्स जो होते हैं, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स, इन्होंने फिर से बाइंग शुरू की। एंड यूएस का इन्फ्लेशन, जो महंगाई दर का डेटा है, कल का न्यूज़पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता दूं जो हमने कवर किया था, वो यूएस का इन्फ्लेशन डेटा भी आप देखेंगे उसमें काफ़ी बेहतर आया। एंड यहाँ पे एक्सपेक्टेड है कि सितंबर तक ही ब्याज दर कट कर दिए जाएंगे यूएस में, जिसकी वजह से और पॉजिटिवनेस आ गई कहाँ, इंडियन मार्केट्स में भी, क्योंकि ऑफकोर्स फॉरेन इन्वेस्टर्स ने बाय करना शुरू कर दिया। तो TCS करीब 6.7% ऊपर था, जहाँ पे ये बेस्ट परफॉर्मिंग स्टॉक था सेंसेक्स में एंड सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर भी था सेंसेक्स के गेन में। तो सेंसेक्स के बढ़ने का सबसे बड़ा कारण क्या था, TCS.
तो यहाँ पे निफ्टी आईटी भी फ्राइडे को करीब साढ़े चार परसेंट ऊपर था एंड ड्यूरिंग द वीक ये साढ़े तीन परसेंट ऊपर रहा। तो निफ्टी आईटी जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, हमने बीस दिलवाया था लोगों को, तो उसमें भी करीब आ, आप समझ सकते हैं कि वो ईटीएफ है जो इसी को ट्रैक करता है, तो वो भी करीब इतना ही ऊपर था एंड यहाँ पे काफ़ी सेफ भी रहता। तो देखो ये सब चीज़ें हम किसी और वीडियो में कभी कवर करेंगे कि ई टी एफ्स क्या होते हैं, म्यूचुअल फंड्स क्या होते हैं, जहाँ आप बहुत सेफली काम कर सकते हैं ओवरऑल। सो यहाँ पे हमने देखा कि नेट प्रॉफिट में इंक्रीमेंट आई, बारह हज़ार चालीस करोड़ का नेट प्रॉफिट रहा। उसके बाद बासठ हज़ार छः सौ तेरह करोड़ का हमें रेवेन्यू भी देखने को मिला। सो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स थे। और एच सी एल टेक को लेकर भी देखिए हमने अभी डिस्कस किया, एच सी एल टेक की नेट प्रॉफिट बीस परसेंट जंप कर चुके हैं ऑलरेडी। एंड यहाँ पे गाइडेंस भी तीन से पाँच परसेंट की है when it comes to revenue. Guidance मतलब कंपनी के जो आगे का आउटलुक है। देखिए दो चीज़ें होती है, एक तो अभी आप कैसा परफॉर्म कर रहे हो प्रेजेंट, ठीक है, और फ्यूचर को लेके आपका आउटलुक क्या है। ये दोनों चीज़ें जब बढ़िया रहती है या एटलीस्ट ये बढ़िया रहे तो शेयर प्राइस यूजुअली ऊपर जाता है, जैसा आईटी कंपनीज में आप देखते हैं यूजुअली। पिछली बार जैसे क्या हुआ कि ठीक है प्रेजेंट ओवरऑल ठीक था, लेकिन फ्यूचर को लेके भी कोई खास बुरा आउटलुक था नहीं। लास्ट ईयर की अगर मैं बात करूँ तो आईटी कंपनीज के रिजल्ट के दिन ना स्टॉक्स दस दस परसेंट गिर जा रहे थे और उसका रीज़न ये था कि जो फ्यूचर आउटलुक था ना ये बड़ा ही ख़राब था, ठीक है, एंड प्रेजेंट तो कुछ अच्छा था ही नहीं। सो ये रीज़न था कि हमें बड़े बड़े ड्रॉप्स देखने को मिलते थे। Retail inflation at four month high of 5.08% in June. Yes, retail inflation, ब्याज दर की बात कर रहे थे तो महंगाई की बात तो होनी ही होनी है। और यहाँ पे महंगाई का जो हमारा डेटा आया है इंडिया का, महंगाई से लोग परेशान हैं अभी भी। फोर मंथ हाई पे चल रहा है रिटेल इन्फ्लेशन, 5.08% का हाई लगा दिया है जून में। यस, तो इंडिया का जो रिटेल इन्फ्लेशन है जून में ये रिवर्स हो गया, ठीक है। जो फाइव मंथ डाउनवर्ड ट्रेंड था, मतलब पाँच महीने से क्या है ये नीचे आ रहा था, अब ये ऊपर आना शुरू हो गया फिर से। एंड फाइव परसेंट का मार्क एक इंपॉर्टेंट मार्क था, वो फिर से क्रॉस कर दिया। एंड यहाँ पे एनालिस्ट प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि ऑफ कोर्स ये तो बिल्कुल लॉजिकल और कॉमन सेंस की बात है कि अभी भी पॉलिसी रेट जो है, ब्याज दर है, आरबीआई उसे पॉज ही रखने वाली है। तो सेपरेटली अगर आप देखें तो इंडियन इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है ये सेवन मंथ हाई पे आया in May to five point nine percent. Set of macro economic data आना है F I twenty five budget में, जिसे प्रेजेंट किया जाएगा बाई यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर। तो जो डेटा रिलीज किया गया है by N S O, national statistical office, Friday को, वो दिखा रहा है कि फूड इन्फ्लेशन, आप जाके मार्केट में देखिए दाल, ठीक है, उसके अलावा पल्सेस, वेजिटेबल्स, इनके दाम ना ये परेशान कर रहे हैं हमें सबसे ज़्यादा। फूड इन्फ्लेशन मैं कहूँगा एक ऐसी चीज़ है जहाँ we as a country we are failing to control it. Food inflation control ही नहीं होता हमसे। बाकी अगर आप देखिए ओवरऑल फूड के कॉम्पोनेंट को आप हटा दें तो बाकी हर चीज़ काफ़ी नॉर्मल है, स्टेबल है, कोई बहुत बड़े स्पाइक्स देखने को नहीं मिल रहा है। अगर आप देखिए फ्यूल प्राइसेस तो क्रूड ऑयल वगैरह के दाम भी आप देखेंगे बिल्कुल नॉर्मल चल रहा है, कोई बहुत बड़ा उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिला है हमें पिछले दो तीन महीनों में। सो फूड इन्फ्लेशन एक ऐसी चीज़ है जिसने परेशान कर रखा है इस वक्त। एंड एक आम आदमी, एक जो सबसे आप कह सकते हैं जो लोएस्ट अर्नर भी होगा ना, उसको फूड इन्फ्लेशन से ही सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, क्योंकि वो अपने इनकम का सबसे ज़्यादा एक्सपेंडिचर फूड पे करता है, राइट। और जबकि एक काफ़ी अगर आप देख लो कि इनकम बेसिस पे अगर कोई मिडिल क्लास है उससे ऊपर है तो वो फूड पे actually overall share of income कम खर्च करता है, तो दस परसेंट इंक्रीमेंट भी हुआ तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा, बट एक लो इनकम अर्नर के लिए बहुत बड़ी चीज़ है ये। आते हैं टाटा स्टील के बारे में एक नेगेटिव न्यूज़ आई है। फिच, मैं बता दूं फिच एक रेटिंग एजेंसी है। ये क्या करता है, आपकी क्रेडिट स्कोर होती है ना, जैसे आप लोन लेने जाते हैं तो आपसे पूछा जाता है कि क्रेडिट स्कोर क्या है, ठीक है। क्रेडिट स्कोर मान लो आपका आठ सौ है तो बोलते हैं बड़ा अच्छा है, आपको लोन हम कम इंटरेस्ट पे देंगे और ज़्यादा लोन भी देंगे, एक लाख नहीं दो लाख दे देंगे अगर आपको रिक्वायरमेंट है। तो वैसे ही कंपनीज़ के लिए क्या, कंपनीज और कंट्रीज़ दोनों के लिए होती है क्रेडिट रेटिंग्स, ठीक है। क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज है जैसे फिच, इसके अलावा एस एन पी है, ठीक है, और भी बहुत सारी एजेंसीज है जो रेटिंग्स करती हैं हमारी। एंड यहाँ पे अगर आप देखें तो टाटा स्टील के लिए ख़राब न्यूज़ ये आया है कि इनका जो आउटलुक है ना ये नेगेटिव हो गया है। फिच रेटिंग्स ने फ्राइडे को कहा कि इनका जो आउटलुक है domestic steel major Tata steel के बारे में वो हो गया है नेगेटिव। क्यों? क्योंकि बहुत अनसर्टेनिटी है around surrounding the turn around of companies operations in UK. Yes, UK में ऑपरेशंस है टाटा स्टील के, काफ़ी बड़े ऑपरेशंस एंड इसमें ना हमेशा कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स चलती ही रहती हैं। अगर आप देखें यूके में भी बिजनेस करना बड़ा टफ है, हमें ऐसा लगता है, क्योंकि हमेशा टाटा स्टील के बारे में पता नहीं क्यों नेगेटिव कुछ ना कुछ एस्पेक्ट सुनने को हमें मिलते ही रहते हैं। यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड रॉबस्ट ग्रोथ है टाटा स्टील का इंडिया ऑपरेशंस में वो तो चलता ही रहेगा, इंडिया में बहुत अच्छा कर रहा है और ई बी I T वगैरह काफ़ी एबिटा वगैरह हमारा बहुत बढ़िया रहने वाला है, ठीक है। इवन जो डच ऑपरेशंस हैं वो भी ऑफसेट कर देंगे जो यूके के ऑपरेशंस में लॉसेस हो रहे हैं वो। तो फिच रेटिंग्स ने क्या किया है कि अभी उनकी क्रेडिट रेटिंग को गिराया नहीं है, ठीक है, ये नहीं बोला है कि आपकी क्रेडिट स्कोर हमने कम कर दिया, वो बोल रहे हैं हमारा आउटलुक नेगेटिव है, मतलब अब हमें लग रहा है ये इंप्रूव नहीं होगा, हो सकता है आगे जाके आपकी रेटिंग्स गिर सकती है। तो जो फिच रेटिंग्स है इन्होंने outlook on India based Tata Steel Limited issued default rating IDR को नेगेटिव कर दिया है फ्रॉम स्टेबल। तो यस, आगे जाकर आउटलुक का मतलब यह है कि आगे जाकर आपकी रेटिंग गिर सकती है, अभी नहीं गिर रही, ठीक है। और क्या कहना है, we have also affirmed rating on one billion dollar notes due July 2024 issued by TSL subsidiary ABJA Investment Company. तो guaranteed by TSL at triple B negative. अब देखिए अलग अलग टाइप की रेटिंग्स होती हैं, आप चाहिए तो मैं आपको एक शॉर्ट वीडियो एक दो मिनट की बनाकर दे दूंगा टाइप्स ऑफ रेटिंग के बारे में, ठीक है। ट्रिपल ए होता है यहाँ पे, ठीक है, डबल ए होता है, उसके अलावा ट्रिपल बी भी, ऐसे ही करके काफ़ी सारी रेटिंग्स होती हैं। यहाँ पे किसका कौन क्या मतलब है और कौन सी अच्छी होती है ये मैं आपको समझा सकता हूँ। If you want let me know in the comment section. तो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि टाटा स्टील के लिए आगे नेगेटिव आउटलुक आ गया है और यहाँ पे थोड़ा इसे डेट वगैरह प्रॉब्लम होगी और हमें हो सकता है इसका स्टॉक भी शायद नीचे दिखे अगले मंडे।
Crypto firm seek tax relief on VDA transfer. अब देखिए इंडिया में क्रिप्टो करेंसीज का जो भी आप कह सकते हैं एटमॉस्फेयर बिल्ड हुआ था ना, गवर्नमेंट ने सक्सेसफुली उसे डिस्ट्रॉय किया, जो कि गवर्नमेंट चाहती भी थी। गवर्नमेंट को नहीं पसंद है क्रिप्टो करेंसीज इंडिया में, they don't want any crypto currency and वो क्लियर है इस बात पे, they don't like bitcoin. Even Indian government ने तो दूसरी कंट्रीज को भी साथ में लाना चाहा इस बात पे कि बिटकॉइन को बैन कर दिया जाए। यस, हम चाहते थे कि इसको पूरी तरीके से बैन ही कर दिया जाए और हम बाकी कंट्रीज़ को भी बोल रहे थे, लेकिन वो इस आइडिया पे उन्होंने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया और उन्हें काइंड ऑफ आप कह सकते हो कि ब्रश कर दिया कि ठीक है ऐसे करके। तो एक बॉडी रिप्रेजेंटिंग क्रिप्टो और वेब थ्री इंडस्ट्री है जिन्होंने रिक्वेस्ट की है, अर्ज किया है यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर को कि भाई टीडीएस कम करो transfer of virtual digital assets पे। वर्चुअल डिजिटल एसेट्स मतलब बिटकॉइन, कोई भी डिजिटल एसेट हो, जैसे मैं आपको ट्रांसफर कर रहा हूँ तो उस पर वन परसेंट का टीडीएस कट जाता है और इसे घटाकर zero point zero one percent लाया जाए। भारत वेब थ्री एसोसिएशन है, ठीक है, ये बॉडी जिन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि जो flat thirty percent tax rate है, ठीक है, इसको भी रिव्यू किया जाए on transfer of virtual digital assets. तो ये जो स्ट्रिंजेंट टैक्सेशन फ्रेमवर्क है और लैक ऑफ रेगुलेशन है, इसकी वजह से क्या हुआ है, फ्लाइट ऑफ कैपिटल का मतलब मैं बता दूं, जब कैपिटल पूंजी आपके देश से कहीं और भाग जाए, ठीक है, कहीं और चली जाए, जैसे इंडिया से कहाँ चली गई सारी, दुबई। यस, तो दुबई ने हमारे बिलियंस ऑफ डॉलर्स इस मामले में अपने यहाँ शिफ्ट कर लिए, क्योंकि इंडिया में इंडियन गवर्नमेंट को ब्लॉकचेन नहीं चाहिए था। ब्लॉकचेन मैं नहीं कहूँगा, उनका कहना है कि हमें ब्लॉकचेन चाहिए बट हमें क्रिप्टो करेंसी नहीं चाहिए। एंड अभी तो काइंड ऑफ दोनों चीज़ें ऐसा लगता है कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं हो सकती, ठीक है, जैसे गवर्नमेंट चाहती है। तो इसकी वजह से वेब थ्री स्टार्टअप्स को मजबूरन और एंटरप्रेन्योर्स को रीलोकेट करना पड़ा है वीडियो फ्रेंडली जुरिस्डिक्शंस में, जो है इंडिया से बाहर। इंडिया में तो कोई भी जगह नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से टैक्सेशंस और रेगुलेशंस को लेके दिमाग डिमांड है कि टैक्स तो कम करो ही करो, इसके अलावा रेगुलेशंस भी कुछ लेके आओ और फॉरेन एक्सचेंजेस को इंक्लूड करो टीडीएस ब्रैकेट में, इनका ये भी कहना है। सो लेट्स सी, कुछ एक्सपेक्टेशंस नहीं है, सही बताऊँ तो मेरी पर्सनली कि गवर्नमेंट कुछ भी करने वाली है। इंडिया ने नाइन क्रिप्टो एक्सचेंजेस भी बैन कर रखे हैं इंडिया में, जैसे कि Binance, KuCoin, Huobi, Kraken, Gate dot I O, Bitstamp, M E X C Global, Bittrex, Bitfinex, क्योंकि वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉज से कंप्लाई नहीं करते इंडिया में। और इंडिया में 46 रजिस्टर्ड क्रिप्टो एंटिटीज़ है इस वक्त, विथ कुकॉइन एंड बाइनांस इनका नंबर इंक्रीज हो जाएगा to 48। So let's see, but let's not hope a lot. India Russia ties remain slow on investments. India Russia अभी डिस्कशन में है क्योंकि मोदी जी अभी रशिया गए हुए हैं एंड यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ों की बातचीत चल रही थी। जैसे रशिया के साथ यूजुअली हमारे दो इंपॉर्टेंट रिलेशंस रहे हैं स्टार्टिंग से, ठीक है। एक तो रहा है स्टार्टिंग से, वो रहा है डिफेंस कॉपरेशन, रशिया हमारा डिफेंस सप्लायर रहा है सबसे बड़ा, ठीक है। और दूसरा, अब ये पहले नंबर पे था, दूसरे नंबर पे अब आ गया है एनर्जी, यस, रशिया हमारा सबसे बड़ा क्रूड ऑयल सप्लायर भी बन गया है। तो शायद ही किसी ने सोचा होगा दस साल पहले, बीस साल पहले कि ऐसा भी सिचुएशन आएगा जब रशिया हमारा सबसे बड़ा सप्लायर होगा क्रूड ऑयल का और सबसे सस्ता ऑयल रशिया देगा हमें। ये तो कभी नहीं एक्सपेक्टेड था किसी को। तो इंडिया की has a growing proximity to Russia. Yes, proximity means हम लोग क्लोज हो रहे हैं, काफ़ी क्लोज थे भी और ये बढ़ता ही जा रहा है रशिया के साथ, लेकिन ये इन्वेस्टमेंट्स के मामले में क्लोजनेस नहीं है हमारी। इन्वेस्टमेंट्स को अगर आप देखें या एक दूसरे इकोनॉमिक पैरामीटर्स देखें आउटसाइड ऑफ ट्रेड, ठीक है। तो यहाँ पे अनाउंस किया गया प्राइम मिनिस्टर मोदी मोदी जी द्वारा भी विजिट पे कि ट्रेड टारगेट है कि हम एक दूसरे के साथ हंड्रेड बिलियन डॉलर का ट्रेड करें दो हज़ार तीस तक, या हम जो भी ट्रेड बैरियर्स हैं, प्रॉब्लम्स हैं जो ट्रेड को रोक रही है, कम कर रही है, उनको हम हटाएंगे, ठीक है, बैलेंस लेके आएंगे बायलैटरल ट्रेड में। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट फ्रंट पे देखें तो जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इनफ्लो है और डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स आते हैं रशिया से, ये सिर्फ फाइव मिलियन डॉलर्स थे। यस, एक इंडिविजुअल बंदा इससे ज़्यादा इन्वेस्ट कर देता है यूजुअली, छोटा बिजनेसमैन जिसे मैं कहूँगा, अगर आप ग्लोबल लेवल पे बात करें तो एक स्मॉल इन्वेस्टर ग्लोबली आप जिसको बोलोगे वो फाइव मिलियन ऐसा ही इन्वेस्ट कर देता है। तो रशिया से इतना कम हमारा एफ डी आई रहा है। एंड इक्विटी इन्फ्लोज रशिया से जो, जो है और ज़्यादा डिक्लाइन हो रहा है, क्योंकि ऑफकोर्स रशिया की प्रायोरिटीज़ अलग है इस टाइम पे। रशिया एक कंट्री है जो इस वक्त वॉर पे है, आप कह सकते हैं, ठीक है, और खाली यूक्रेन के साथ वॉर नहीं है, वॉर उसका इनडायरेक्टली यूएस और पूरे नेटो के साथ है, नेटो अलायंस के साथ। सो जो इन्वेस्टमेंट्स हैं बाय इंडियंस इन रशिया, ये भी 97% घट चुका है ईयर ऑन ईयर, बिकॉज हम भी रशिया में इन्वेस्ट नहीं करना चाहेंगे ना, जो कंट्री ऑलरेडी वॉर पे है इतनी कंट्रीज़ के साथ, जो कंट्री डॉलर्स में ट्रांजैक्शन नहीं कर सकती, इतने रेस्ट्रिक्शंस, इतने सैंक्शंस हैं, इतने एनिमीज़ हैं, इसके साथ काम करना is not very easy. And business करने के लिए ये सब चीज़ें तो बिल्कुल नॉर्मल होनी चाहिए, क्योंकि बिजनेस अपने आप में इतना अनसर्टन है कि आप जो प्रोडक्ट बना रहे हो वो लोगों को पसंद आएगा नहीं आएगा पता नहीं। उसके बाद आपको ये भी चिंता करनी है कि कहीं वॉर ना हो जाए, कहीं सैंक्शन ना लग जाए, सब कुछ बट परफेक्ट करने के बाद एक्सटर्नल अनसर्टेनिटीज़ इतनी ज़्यादा है कि रशिया के साथ कौन बिजनेस कर सकता है। एंड रशियन कंपनीज खुद रशिया में बिजनेस नहीं कर पा रही है ढंग से, तो बाहर वाले तो आप भूल ही जाओ कि सक्सेसफुली कर पाएंगे इजीली। तो टूरिस्ट की बात करते हैं, देखिए रशियन टूरिस्ट इंडिया में बहुत आते हैं। तो जो अराइवल ऑफ रशियन टूरिस्ट है to India and flow of Indians to Russia, it has numbered less than four lakhs combined even before the pandemic. तो ये भी कुछ खास हमें देखने को नहीं मिल रहा है। और रशियन टूरिस्ट ही सबसे ज़्यादा इंडिया आता है, यहाँ पे दो लाख करीब उनासी हज़ार रशियन टूरिस्ट इंडिया आए एज ऑफ दो हज़ार सत्रह, लार्जेस्ट इन रिसेंट ईयर। और ये दो लाख बासठ हज़ार हो गया अट्ठारह में, दो लाख इक्यावन हो गया उन्नीस में। तो कोविड से पहले ही कम होते जा रहा था, ठीक है। इंडियन डिपार्चर्स टू रशिया करीब एक लाख हुआ, मतलब जो इंडियंस रशिया जा रहे थे दो हज़ार उन्नीस में, और अब पचास हज़ार से भी कम हो चुका है हमें पैंडमिक। और उसके बाद रशिया में जाने में लोग डरते भी है थोड़ा बिकॉज ऑफ वॉर।
यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे एक और इंपॉर्टेंट चीज़, ठीक है। Kerala retains top ranking in NITI Aayog, Niti's S D G index, Bihar the worst performer. अब नीति आयोग ने एक इंडेक्स किया है एस डी जी, जानते हैं क्या है, जिसमें केरला ने रिटेन किया है टॉप रैंकिंग, मतलब पहले भी टॉप था, इस वक्त भी टॉप रैंकिंग है, एंड बिहार इसमें वर्स्ट परफॉर्मर है। ऐसी क्या रैंकिंग है अभी जानते हैं। उत्तराखंड और Kerala they have been emerge they have emerged as top performer states in NITI Aayog's SDG India Index 2023-24। ये इवैल्यूएट करता है progress of states, union territories on social, economic, environmental parameters. किस चीज़ पे? सोशल, इकोनॉमिक, एनवायरमेंटल, तीन चीज़ें हैं जिस पे इवैल्यूएट किया जाता है प्रोग्रेस को कि यहाँ पे आदमी कितना प्रोग्रेस कर रहा है इन तीन चीज़ों में। और अगर एडजस्ट किया जाए तो बिहार इसमें वर्स्ट परफॉर्मर रहा। अगर आप नीति आयोग के एस डी जी इंडेक्स देखें 2023-24, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इसका नाम है, ठीक है, इसे आप लर्न कर लीजिएगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स, इसमें स्कोर इंक्रीज हुई है 271 इन 2023-24 कंपेयर टू 66 इन 2020-21, supported by significant progress on eliminating poverty. Score यहाँ इंक्रीमेंट हुई है, ठीक है। इंडिया की ओवरऑल स्कोर, इंडिया का स्कोर पहले 66 था 2020-21 में और अब कितना हो गया है 71। यस, एंड यहाँ पे पॉवर्टी को एलिमिनेट किया गया, डिसेंट वर्क प्रोवाइड किया गया लोगों को, इकोनॉमिक ग्रोथ हुई, क्लाइमेट एक्शन हुआ and life on land improve होने की वजह से ये स्कोर इंडिया की ओवरऑल इंप्रूव हुई। तो अमंग स्टेट्स में देखें उत्तराखंड और Kerala joint top performing states है with a score of 79। Tamil Nadu number 2 पे है और फिर गोवा आता है तीसरे नंबर पे। ऑन कॉन्ट्ररी बिहार 57 पे है लास्ट, उसके बिहार के ऊपर आता है झारखंड, फिर नागालैंड। ये वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टेट्स थे इस साल इंडेक्स में। यूनियन टेरिटरीज की बात करते हैं तो चंडीगढ़, जम्मू एंड कश्मीर, पुडुचेरी, अंडमान निकोबार आइलैंड्स एंड दिल्ली ये टॉप 5 परफॉर्मर्स थे। तो जो टारगेटेड इंटरवेंशन हो रहा है ना बाई गवर्नमेंट, इसकी वजह से इंडिया हेल्प, इंडिया अचीव कर पा रहा है बहुत बड़ी बड़ी improvements over 16 sets goal sets under S D G. तो S D G sustainable development goal में करीब 16 गोल सेट है, ठीक है। इसमें इंडिया ने इंप्रूव किया जिसकी वजह से इंडिया की जो ओवरऑल स्कोर है वो 66 से 71 हुई, जो कि काफ़ी बेटर हुई। तो इंडिया ना कि मोस्ट ऑफ द टारगेट्स भी अचीव कर लेगा, ठीक है, बल्कि वो उससे एक्चुअली आगे चल रहा है। जो टारगेट अचीव करने का गोल था ना कि हम 2030 तक अचीव करेंगे, वो उससे हम आगे चल रहे हैं, हम एडवांस में चल रहे हैं। और इंडेक्स शो करता है कि आउट ऑफ 16 गोल्स इंडिया का ओवरऑल स्कोर एक्चुअली बिलो 50 है, only on the goal 5 gender equality. यहाँ पे इंडिया को काम करने की ज़रूरत है।
लेकिन उसके अलावा अगर आप देखें तो ओवरऑल हम बेटर कर रहे हैं। 2018 से अगर 23-24 की बात करें तो उत्तर प्रदेश सबसे फास्टेस्ट मूविंग स्टेट रहा है। यस, यहाँ पे स्कोर 25 से बढ़ा है इनका। सो ये भी रीज़न है कि इंडिया, क्योंकि उत्तर प्रदेश ऐसी जगह अगर ये ग्रो करती है तो इतना बड़ा है ये कि इंडिया ऑटोमेटिकली अच्छा खासा ग्रो कर जाएगा, इसका शेयर बहुत बड़ा होगा इसमें। तो जो फोर्थ एडिशन है एसडीजी इंडेक्स का, इन्होंने ट्रैक किया नेशनल प्रोग्रेस सारे स्टेट्स का और यूनियन टेरिटरीज का 113 इंडिकेटर्स पे 113 चीज़ें यहाँ पे इवैल्यूएट की गई, 113 पैरामीटर्स रखे गए जहाँ पे ओवरऑल हमें मेजर किया और देखा कि कितनी बढ़िया ग्रोथ हुई है कई कई जगहों पर, कई जगहों पर हमें और ज़्यादा ग्रो करने की ज़रूरत है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर इसे लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।